आप सब लोग मास्क पहन लीजिए, तब मैं उतारता हूँ यह नहीं, तो मुझे पहना पड़ा हूँ, एक फोटो, उसी दिन मैं आया था, छे में, हम लोग बाई रोड आये थे, सी एम साथ भी आये थे, और उसी दिन लोगों को इशारा हुआ था कि मैं भागलपुर लड़ सकता हूँ, तो कि उस कारिकरम में मुझे विश्यस्तर पर बलाए गया था, तो आप तो मुगेर से मिर्जा चो की पुरा शेंक्शन हो गया, तो सारे पुल-पुलिया भी उसमें बन जाएंगे, उसको भी बलवाएंगे, जोड़ा जाया रहा है, दोड़ा जाया है, तो आप्टिकल फाइवर को हमने गाउंग वाहं तक पहुंचाया है, उसको जोड़ा जा रहा है, बिहार में वेड़ बहुत यूस करते हैं लोग, तो उसका बहुत लाग हो गया है, विद्धान सभा में भी अपार बहुमत से बिहार में जीतेंगे और नितिश कुमार जी के नितरुत में सरकार बनाएंगे तो बोल दिया है दो हजार पांच छे में राज का जो बजट है वो सिर्फ बाइस हजार क्रोड था जो खर्च भी नहीं होता था तो में चारा घुटाले के बाद बिहार का हर अधीकारी डरने लगा था और जो मंतरी भी थे वो टेबुल के नीचे वाले काम में जादे लगे थे टेबुल के उपर काम कम करते थे तो बजट भी पूरा खर्च नहीं होता था आज मुझे गर्व है इस बात को बताते हुए कि नितिश कमाई जी के नितरुत में जो हमारी सरकार 15 साल चली है बीच में थोड़ा सा धुआ आया था लान्टेन का उसको अगर निकाल देंगे उसी में मिट्टी उट्टी कट गया मिट्टी गोटा लाई सब हो गया लेकिन जो बीजेपी के साथ मिट्श जी का गटवंदन रहा है उस वक्त बाईस हजार करोड का बजट बढ़कर आज दो लाख ग्यारा हजार करोड हो गया ये फर्क साफ दिखता है जिनको नहीं कि दो हजार पांच छे में स्वास्त का वजट एक हजार करोड था जो बीस एकीस में बढ़कर दस हजार नो सो पैंटिस करोड हो गया है बिहार में आजादी के बाद दो हजार पांच में बस एक सरकारी मेडिकल कॉलेज बना था वो हमारे यहां भागल पुर्ण एकहत्तर में बना था इंडिये ने पिछले पंदरा साल के शाशनकाल में पंदरा नए मेडिकल कॉलेज बिहार को प्रदान किये गए एंडिये के से शिक्षा के च्छत्र में 2001 में बिहार का शिक्षा बजट चौबिस और तालिस करोड था दो हजार चार पांच में और आज उनीस बीस तक अगर देखें उसके बाद जो हमने किया है वो 34,799 करोड कर दिया गया नब्य एक आनवे में आप पांच तक शिक्षा का कुल जो है बजट जो था उससे कि बहुत कम था वहीं उनीस बीस में ये बजट आज बढ़कर 2,17,392 करोड हो गया